हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे निप्पॉन इंडिया की तरफ से एक बेहतरीन प्लान के बारे में। अगर आपने 2024 में प्लान किया है कि जो बचे हुए कुछ महीने हैं उसमें एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट करें और एक बहुत ही तगड़ा रकम आपको रिटर्न के तौर पे मिले, तो कौन सा वैसा फंड हो सकता है जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, वही चीज आपको आज हम बताने वाले हैं। आज का जो फंड है ये है निप्पॉन इंडिया की तरफ से। निप्पॉन इंडिया एक बहुत बड़ा एएमसी कंपनी है जो कि जिस तरीके से S B I, H D F C को आप जानते हैं, वैसे अगर आप म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के बारे में थोड़ी सी भी नॉलेज रखते हैं तो आपको निप्पॉन इंडिया के बारे में पता होगा। बहुत ही लोकप्रिय और बहुत ही जबरदस्त ये एएमसी कंपनी है जिससे कि अलग-अलग तरीके के फंड ये मार्केट में इनकी चल रही है और बहुत अच्छा रिटर्न दे रही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ये जो फंड है ये है निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप फंड। अब रिटर्न की अगर जहां बात आती है वहां स्मॉल कैप फंड सबसे ऊपर रहता है। अब क्या-क्या इस फंड की विशेषता है वो आपको बताते हैं। सबसे पहले बात करें इसके रिटर्न की, तो जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है 5-10 साल हो चुके हैं इस फंड को, हर साल लगभग 28% का रिटर्न ये दे रहा है। पिछले 5 साल का एवरेज रिटर्न अगर हम लोग देखें तो हर साल 40%, 39% के आसपास रिटर्न दिया है। पिछले 3 साल का एवरेज रिटर्न देखें तो लगभग 34 से 35% हर साल दिया। पिछले एक साल में 53% और पिछले 6 महीने में 25 से 26% का रिटर्न दे चुका है। अब इसके बाद बात आती है इसमें इन्वेस्ट कैसे किया जाए। अगर आप मंथली इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मिनिमम सिर्फ 100 रुपए से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आप वन टाइम करना चाहते हैं तो अभी ये फैसिलिटी इसमें अवेलेबल नहीं है। मोस्टली जो mutual fund small cap category में है उसमें अभी वन टाइम इन्वेस्टमेंट की फैसिलिटी को बंद कर दिया गया है। टॉप होल्डिंग्स की बात करें, यानी कि जिसमें ये कंपनी सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करती है वो है H D F C bank, Tube investment, Kirloskar brothers, Bolt amp transformer, Apar industry. और आप एक चीज यहाँ पे नोट करेंगे, जो इसका फंड साइज यानी जो लोगों ने पैसे इसमें जमा किए वो 60,372 करोड़ रुपए पहुंच चुका है। और सबसे बढ़िया चीज की इसकी जो एक्सपेंस रेशियो है, यानी जो पैसे आप यहाँ पे जमा करेंगे या जो पैसे आप रिटर्न में पाएंगे उस पे कुछ जो इसका मेंटेनेंस फीस कह लीजिए या जो भी आ, ये अपना जो चार्ज लेता है वो मात्र 0.63% है, यानी 1% से भी कम। यानी कि अगर आप 1 लाख रुपए कमाते हैं तो वहां पे आपको मात्र 630 रुपए देना पड़ेगा। तो बहुत ही कम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, बहुत ही कम एक्सपेंस रेशियो। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके रिटर्न की। आपने देखा कि सैंतीस, सैंतीस, अड़तीस परसेंट तक ये रिटर्न दे रहा है, 28% तक दे रहा है। तो हम लोग कैलकुलेट करते हैं 22% पे और मंथली इन्वेस्टमेंट करते हैं मात्र 800 रुपए।
अगर ये आठ सौ रुपये आप पाँच सालों तक जमा करते हैं तो आपकी जो राशि होगी, जमा राशि, वो अड़तालीस हजार रुपये और बाईस परसेंट रिटर्न मिलता है तो आपको रिटर्न में मिल जाएगा लगभग चालीस हजार के आसपास। टोटल वैल्यू सतासी से अट्ठासी हजार की बनेगी। यही चीज दस सालों में देखा जाए तो छियानवे हजार रुपये आप जमा करेंगे, बाईस परसेंट अगर मिलता रहा तो दो लाख बावन हजार आपको रिटर्न मिलेगा। टोटल वैल्यू आपकी फंड की तीन लाख अड़तालीस हजार की हो जाएगी। पंद्रह सालों में एक लाख चौवालीस हजार का आप इन्वेस्ट करेंगे, नौ लाख अस्सी हजार आपको रिटर्न मिलेगा। टोटल वैल्यू ग्यारह लाख चौबीस हजार की होगी। बीस सालों में एक लाख बानवे हजार आप जमा करेंगे, बत्तीस लाख इकतालीस हजार आपको रिटर्न मिलेगा। टोटल वैल्यू चौंतीस लाख तैंतीस हजार की। पच्चीस सालों में दो लाख चालीस हजार का इन्वेस्टमेंट, एक करोड़ साठ हजार का रिटर्न, टोटल वैल्यू एक करोड़ तीन लाख की। और अगर आप यंग हैं, अभी तीस साल तक इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो दो लाख अट्ठासी हजार का आपका इन्वेस्टमेंट तीस सालों में होगा और रिटर्न आपको मिलेगा तीन करोड़ चार लाख सैंतीस हजार, टोटल वैल्यू तीन करोड़ सात लाख पच्चीस हजार की। ये तब संभव है जब आठ सौ रुपये आप हर महीने जमा करते हैं, कितने सालों तक? तीस सालों तक, और आपको हर साल जो रिटर्न मिल रहा है वो बाईस परसेंट या उससे ज्यादा मिलता है, तो ये तीन करोड़ का टारगेट भी आप छू सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज स्पष्ट शब्दों में कह दूं कि म्यूचुअल फंड हो या चाहे शेयर मार्केट, यहाँ पे रिटर्न की गारंटी हंड्रेड परसेंट कभी भी लेके इन्वेस्ट बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये टोटली डिपेंड करता है मार्केट सिचुएशन पे। अगर मार्केट अप एंड डाउन होता है तो आपके रिटर्न जो है वो भी अप एंड डाउन होंगे। हो सकता है कि मार्केट बहुत तीस सालों तक बहुत ही स्मूथली चला, बहुत अच्छा ग्रो किया, तो ये जो बाईस परसेंट आपको दिख रहा है ये पच्चीस परसेंट तीस परसेंट भी हो सकता है, क्योंकि अभी आपने देखा पच्चीस पांच सालों से लगातार तीस पैंतीस परसेंट रिटर्न दे रहा है। लेकिन कुछ ऐसी सिचुएशन आती है, बाढ़ हो गया या कुछ भी सिचुएशन ऐसी हो जाती है, क्योंकि आपने देखा दो हज़ार उन्नीस बीस में बहुत ही ऐसा ट्रेजिक सिचुएशन हुआ कि बहुत सारी चीजें डाउन हो गई। तो वैसी अगर कुछ चीजें होती है तो ये बाईस से बारह परसेंट तक भी जा सकता है या उससे कम भी। तो ये दोनों चीज आप सोच के चले तभी इन्वेस्ट करें। और अगर आपको सारी चीजें पूरी तरीके से समझ में नहीं आती है खुद से, तो आप फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले सकते हैं, उसके बाद ही इन्वेस्ट करें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में। और किसी फंड की आपको जानकारी चाहिए हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या अपने सुझाव हमें यहाँ पे कमेंट में लिख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में।